हेलो फ्रेंड्स, हम लोग बात करेंगे कि जो हमारे देश में स्वास्थ्य की आधारित संरचना है सार्वजनिक क्षेत्र में, Public Sector में, वो कैसी है। तो तीन चार चीजें हैं। हम लोगों ने बात की थी कि हमारे देश में जो सरकार है उसकी संवैधानिक जिम्मेदारी बनती है। किस किस चीज की संवैधानिक जिम्मेदारी बनती है पूरा स्वास्थ्य Infrastructure को देखने की कि ये सारी चीजें ठीक से चलती रहे। उसमें क्या क्या चीजें आती है। सबसे पहले तो आती है एजुकेशन, स्वास्थ्य शिक्षा, डॉक्टर्स की, नर्सेस की, पैरामेडिकल स्टाफ की, उनको ट्रेन करने की जिम्मेदारी किसकी है? सरकार की तरफ बनती है। ठीक, निजी क्षेत्र भी आगे आ रहा है, उसकी बात हम लोग अपने अगले वीडियो में करेंगे, लेकिन यहाँ पर सरकार की जिम्मेदारी आती है। साथ में स्वास्थ्य की से संबंधित बहुत व्यापक स्तर पर बहुत सारे इश्यूज हैं जो बहुत रिलेवेंट हैं, जैसे कि मिलावट। ठीक है, मिलावटखोरी होती रहती है, हमारे देश में भी होती है। इसमें पाकिस्तान के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री थी और आ, हर चीज में मिलावट करते हैं यार, हर खाने का हर सामान में मिलावट चल रही होती है। हमारे देश में स्थिति भी कोई बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री देख करके समझ में आ रहा था कि किस स्तर तक समाज गिर सकता है। आ, हर चीज में आ, जो एकदम जहर समझ लीजिए, खाना खाने वाला इंसान खाने की जगह जहर खा रहा है, कई बार ऐसा हो जाता है। ठीक है, दवाएं हैं, इनको भी रेगुलेट करना और साथ में इसको भी सपोर्ट करना है, दवाएं सारे लोगों को मौजूद हों ये भी देखना। ठीक है, कुछ कुछ दवाएं सरकार फ्री में भी देती है, जैसे कुष्ठ की एमडीटी फ्री में मिला करती थी। ठीक है, जब कुष्ठ बहुत हो रहा था, कुष्ठ हम लोग लेप्रेसी को बोलते हैं, कोढ़ बोलते हैं उसको, तो इस तरह की चीजें भी है। फिर जहरीले पदार्थ हैं, इनकी भी ऐसे आमतौर पर खुले तौर पर सेल नहीं हो सकती और उसके लिए प्रिस्क्रिप्शन लिखा हो या फिर कुछ कुछ इंडस्ट्रीज को ही मिलेगा, ये सारी चीजों को रेगुलेट करना। फिर चिकित्सा पेशा जो है एज ए प्रोफेशन अगर आप देखोगे तो उसको भी रेगुलेट करना और उसको इस तरह से रखना कि वो किसी तरह से समाज का नुकसान होने ना होने दे, तो उसको इंश्योर करना। साथ में जो भी जन्म मृत्यु संबंधित आंकड़े हैं उनको भी जुगाड़ करना, उनको भी इकट्ठा करना, एकत्रित करना। फिर ये एक नया इशू तो नहीं है, बहुत पुराना इशू है, लेकिन इस पर नई तरह से तवज्जो दी जा रही है। इसको हम लोग बोलते हैं मेंटल हेल्थ को। ठीक है, तो मानसिक अक्षमता भी कई बार इसमें होती है, पागलपन भी हो जाता है, इसको लूनेसी बोलते हैं। इनमें निदेशन और विनियमन, निदेशन का मतलब क्या होता है? गाइड करना, डायरेक्ट करना, और साथ में विनियमन का मतलब होता है इसको रेगुलेट करना। तो ये सारी संवैधानिक जिम्मेदारी किसकी बनती है? जो भी हमारा स्टेट है, राज्य और राज्य को रिप्रेजेंट करने वाली सरकार है। ठीक है, एग्जीक्यूटिव वही है, कार्यपालिका वही है, और बाकी कुछ कुछ चीजों में जहाँ गड़बड़ी होगी वहां पर हमारी जुडिशरी भी आ जाएगी रोल प्ले करने के लिए, बट मुख्य रूप से इसमें एग्जीक्यूटिव काम करता है और लॉज हम लोग बनाते चले जाते हैं और उन लॉज के तहत ही ये सारी चीजें काम कर रही होती हैं। अच्छा, तो ये हमारा हो जाता है संवैधानिक जिम्मेदारी के तहत आ गया। अब क्या होगा, हमारे यहाँ पर इन सारी चीजों से संबंधित जो नीतियां और योजनाएं तैयार करने वाली बॉडी है उसको क्या बोलते हैं? केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण परिषद।
सेंट्रल काउंसिल है ये हेल्थ और फैमिली वेलफेयर के लिए, केंद्र सरकार के अंतर्गत आती है। इसका क्या क्या काम होता है? नीति एवं योजनाएँ बनाना, ठीक है, सूचनाएँ एकत्रित करना, किस तरह की सूचनाएँ, जैसे जन्म मृत्यु संबंधित आंकड़े वगैरह थे, इनको भी। साथ में जो स्टेट्स हैं, जो राज्य हैं, अभी तो केंद्र की एक बॉडी है, केंद्र का एक संस्थान है, तो ये राज्यों को भी मदद कर रहा होता है। और बहुत सारे अन्य निकाय हैं, निकाय मतलब समझते हैं कॉर्पोरेशन है या और कोई अलग अलग सिस्टम से जो लोग इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनको भी तकनीकी सहायता प्रदान करना, ठीक है। और साथ में अन्य सहायता जो भी है, तो राज्य एवं अन्य निकायों को वित्तीय सहायता भी देते हैं ये लोग, ठीक है। और साथ में इनको अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे सरकार के स्वास्थ्य कार्यक्रम चलते हैं, उनको भी क्या करना होता है, लागू करने की ज़िम्मेदारी इनके ऊपर आ जाती है। तो ये सब काम किसका होता है? हमारे इस परिषद का, जिसका नाम है केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण परिषद, केंद्र सरकार की बॉडी, उसके तहत ये सब काम चल रहा होता है। तो ये भी हम लोगों ने देख लिया। अभी आ जाते हैं हम लोग किस पर, ये स्ट्रक्चर है, संरचना है। किसकी संरचना है? आधारिक संरचना में अगर हम अस्पतालों की बात करेंगे या फिर हमारे यहाँ पर किस तरह से जो हेल्थ का पूरा एक Infrastructure बना हुआ है उसको हम देखेंगे तो हमें एक पिरामिड दिखता है। पिरामिड समझते हैं, पिरामिड ऊपर पतला हो जाता है, नीचे फैला हुआ होता है। तो जो हमारा पिरामिड है उसको अगर हम देखते हैं तो सबसे ऊपर हमारे आते हैं मेडिकल कॉलेजेस, ठीक है। मेडिकल कॉलेजेस कैसे खुलेंगे, कितने लोग वहाँ पे पढ़ाई कर सकते हैं, हर तरह की ब्रांचेस में एमबीबीएस है, बीएमएस है, बीडीएमएस है, इनमें कौन से कितने कितने स्टूडेंट्स हो सकते हैं, तो एक अपर लिमिट की सेट की जाती है, उसको भी हम लोग बात करेंगे। तो सबसे ऊपर हमारा जाता है मेडिकल कॉलेज। इंडिया में सबसे अच्छा मेडिकल कॉलेज जो एम्स है, है ना, All India Institute of Medical Sciences, जो पूरे दुनिया में ही सबसे अच्छे मेडिकल कॉलेजेस में काउंट किया जाता है। चेन्नई मेडिकल कॉलेजेस है, बहुत सारे हैं। मैं कानपुर में था तो गणेश शंकर विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज है, लखनऊ में केजीएमसी है, तो ऐसे बहुत सारे मेडिकल कॉलेजेस हैं। एम्स को और जगह पर भी खोला गया है, लेकिन जो दिल्ली वाला एम्स है वही अभी तक ठीक से काम कर रहा कर पा रहा हूँ। बाकी जगह पर डॉक्टर्स की कमी है, फंड्स की कमी है। खैर सबसे ऊपर आ जाते हैं हमारे मेडिकल कॉलेजेस। उसके बाद से आते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट पर होते हैं हॉस्पिटल्स, ठीक है, तो उसको बोलते हैं जिला अस्पताल, ठीक। अच्छा, अब जिला अस्पताल की भी दुख की बात है कि यूपी और बिहार जैसे राज्य हैं जहां पर जिला अस्पतालों की भी स्थिति कोई बहुत अच्छी नहीं है। खोले गए हैं लेकिन वहां पर डॉक्टर्स नहीं है, सौ बेड का अस्पताल बनाया गया हर जगह पर, लेकिन कई जगह पर कहने को बेड्स पड़े हुए हैं, बाकी जो फैसिलिटीज है वो नहीं है। तो ये सारी समस्याएं बहुत आती हैं। और इसमें हम लोग अगर देखेंगे तो एक एक्रोनिम आता था बीमारू, बीमारू से आ जाता था बिहार, बिहार, ठीक है, मध्य प्रदेश, उसके बाद से राजस्थान और यूपी। ये चार राज्य कई सारे पैरामीटर्स में काफी कम अच्छा परफॉर्म किया करते थे, इसलिए इनके लिए उन्नीस सौ अस्सी के दशक में शब्द आया था बीमारू, इकोनॉमिस्ट अर्थशास्त्री ने बोलना स्टार्ट किया था। हालांकि इसमें कुछ कुछ क्षेत्र अलग होते चले गए और कुछ कुछ क्षेत्रों ने काफी अच्छा काम किया, जैसे एमपी ने कुछ चीजों में बहुत अच्छा काम किया, राजस्थान कुछ पैरामीटर्स में अच्छा गया, यूपी और बिहार ने भी काफी प्रोग्रेस की, लेकिन वहां पर स्थिति अभी भी उतनी अच्छी नहीं है। खासतौर से बिहार अगर देखेंगे और ईस्टर्न यूपी आप देखेंगे, पूर्व पूर्व जो उत्तर प्रदेश का पूर्वी हिस्सा है उसको देखेंगे तो वहाँ पर स्थिति अभी उतनी अच्छी नहीं है। इसके बाद से डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स के बाद आ जाते हैं हमारे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स, ठीक है। तो सब डिस्ट्रिक्ट को तहसील बोलते हैं, कहीं पर तालुका बोलते हैं, तो सब डिस्ट्रिक्ट स्तर पर भी हॉस्पिटल रहता है। फिर आता है हमारा community health centre, C H Cs बोलते हैं इनको, ठीक है। वही सी एच और सी उठा लिया तो सी एच सीज का मतलब हो जाता है सी एच सीज कितनी जनसंख्या पर होंगे, ठीक। उसके बाद आप समझ लीजिए हमारा जाते हैं प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स। अब प्राइमरी हेल्थ सेंटर में भी पता है एक्सरे वगैरह नहीं होता है, मतलब है ही नहीं, प्रावधान ही नहीं है। तो अब एक्सरे नहीं है, छोटी छोटी चीजों का कुछ कराना है तो वो नहीं है। तो उसके बाद जब प्राइमरी लेवल पर चीजें नहीं हो पा रही हैं प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स पर, तो सीएचसी पर जाते हैं। और सीएचसी आमतौर पर करीब चार पीएचसी के ऊपर होता है, यानी कि चार प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स होंगे, उनके ऊपर एक सीएचसी आपको मिलेगा, तो ये आ जाता है। उसके बाद से होते हैं सब हेल्थ सेंटर्स, ठीक है, और ये लगभग तीन हजार से पांच हजार की जनसंख्या पर होते हैं। प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स लगभग बीस हजार से तीस हजार की जनसंख्या पर मिल जाते हैं आपको, होने चाहिए, मिल जाएंगे। कई बार आपको बिल्डिंग बनी हुई देखेंगे, वहां पर काम करने वाले कोई नहीं रहेगा। बहुत सारी ऐसी बहुत दुखद स्थिति है। अगर आप पब्लिक हेल्थ Infrastructure को देखेंगे, बना दिया है कई बार सरकार ने पैसे भी इन्वेस्ट कर दिए, लेकिन डॉक्टर्स नहीं जा रहे हैं। वो पूरा रेगुलेशन ऐसा है जैसे दीमक लग जाता है किसी सिस्टम को, कहीं कई जगह पर ऐसा दिखता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे ही लोग ऐसे हैं, बहुत सारे सरकारी डॉक्टर्स ऐसे हैं जो बहुत ही मेहनत करते हैं। और सरकारी डॉक्टर, मैं आपको एक बात बताऊं, मैं यूपीएससी प्रिपरेशन कर रहा था, तो वहां पर उस टाइम पर हम लोग को मोटिवेट करने के लिए और काफी चीजों को बताने के लिए एक बहुत ही सीनियर रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर आए थे, जो एक टाइम पर दिल्ली के पुलिस कमिश्नर भी हुआ करते थे। तो उन्होंने आकर के बोला कि यूपीएससी में पुलिस सर्विस को पिक करना, करना एक उस तरह का काम है, पुलिस सर्विस को खासतौर के लेकर के, कि जैसे एक बहुत बड़े सरकारी अस्पताल में एक बड़ा डॉक्टर आप बन गए जा करके, तो वहां पर आपके पास मरीज आते जाएंगे, आते ही जाएंगे, आप दिन भर काम करते रहोगे, मरीज कभी नहीं खत्म होंगे, और आपकी सैलरी फिक्स्ड है, आपको कोई इंसेंटिव नहीं है। कभी किसी मरीज की डेथ हो जाएगी तो उसी के परिजन आकर के आपके ऊपर हमला करना स्टार्ट कर देंगे अरे आपने गड़बड़ किया। तो बहुत ही कठिन जीवन है और बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे हैं जो किसी भी तरह से उनको भगवान का दर्जा दिया जाना चाहिए, इस तरह का काम भी करते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप पूरा ओवरऑल सिस्टम देखेंगे तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उसमें काम चोरी करते हैं, अपनी जिम्मेदारियों का ठीक से निर्वहन नहीं करते, तो बहुत दुखद स्थिति भी है अगर ओवरऑल देखेंगे। बट कुछ एक्सेप्शनल लोग हैं जो इस तरह का काम करते हैं और निश्चित रूप से वो बधाई के पात्र भी हैं, उनका सम्मान भी होना चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग इसकी बात कर रहे हैं स्ट्रक्चर की। अब इसमें सब हेल्थ सेंटर्स आ जाते हैं। उसके बाद हमारा ये जो है काफी एक तरह से इंडिया में इसको काफी इंपॉर्टेंस मिलती है, अफ्रीकन कंट्रीज में भी मिलती है। ये क्या होता है, कम्युनिटी में ही कुछ हेल्थ वर्कर्स होते हैं जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, कम्युनिटी बेस्ड हेल्थ वर्कर्स। और साथ में एनएम आपने सुना होगा कई बार, एनएम बोलते हैं, हिंदी में भी उसको एनएम बोलते हैं कि एनएम है ये। एनएम क्या होता है, ए एनएम फुल फॉर्म है, एक्चुअली एक्रोनिम है। अब ए एनएम का फुल फॉर्म क्या होता है, ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफ्स। तो ऑक्सिलरी मिडवाइफ, नर्स मिडवाइफ का मतलब होता है जैसे गांव वगैरह में जो है कम्युनिटी और हेल्थ से संबंधित जो Infrastructure है, जो हॉस्पिटल्स है, उनके बीच में जो मेन कनेक्शन है वो इनका होता है एएनएम का, और इनके ऊपर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो भारत में एएनएम ज़िम्मेदारी इतनी ज्यादा क्यों होती है? क्योंकि हमारे पास बाकी जो लोग हैं वो उतने नहीं जितने होने चाहिए। तो गाँव वगैरह में जो पहला कांटेक्ट है जिससे बात की जा सकती है, खासतौर से महिलाओं की अगर आप स्थिति की बात करेंगे, अभी हम लोग पढ़ेंगे इस चैप्टर में, उनकी बहुत स्थिति खराब है महिलाओं में स्वास्थ्य को लेकर के, तो उनके लिए first point of contact POC बोलते हैं, वो कौन होता है? एएनएम्स होती हैं। तो इस वजह से इनका काफी इंपॉर्टेंट रोल बनता है। अब समस्या ये होता है कि एएनएम को भी सरकार की कोई भी योजना आ रही होती है उसमें भी एएनएम को लगा देते हैं। पोलियो पे लाना चलिए स्वास्थ्य का काम है वो लगा दिया, लेकिन सरकार के किसी और विभाग की योजना भी आ रही होती तो सरकार के पास गाँव के उस स्तर पर कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो दूसरा कुछ काम करने वाला हो, तो इन्हीं को सब कुछ पकड़ा देते हैं, क्योंकि सारे डिपार्टमेंट्स के पास गाँव में काम करने वाले लोग ही नहीं है। तो ये भी काफी चैलेंजेस आते हैं। ऐसे प्राइमरी स्कूल के टीचर्स भी होते हैं बहुत सारे, उनको भी इस तरह के काम में लगा दिया जाता है। तो शिक्षा और स्वास्थ्य के जो कर्मचारी जिनका अपना कुछ और काम है उसको छोड़ के उन्हें कुछ और काम भी करने पड़ जाते हैं, तो इस तरह की समस्याएँ भी आती हैं। लेकिन ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा स्ट्रक्चर बनता है, ठीक। अच्छा, ये सारे नाम याद करने की जरूरत नहीं, लेकिन आपको एक आइडिया हो जाना चाहिए कि हाँ मेडिकल कॉलेजेस हैं, फिर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स है, फिर सब डिस्ट्रिक्ट पर आता है, उसके बाद से आप कम्युनिटी लेवल पर लेकर के आते हो, फिर पीएससी को लेकर के आते हो, फिर सब आ, इसको क्या बोलते हैं, सब हेल्थ सेंटर्स होते हैं, उसके बाद फिर हम जो कम्युनिटी बेस्ड हेल्थ वर्कर्स उनकी बात कर लेते हैं। अच्छा, अब आ जाते हैं हम लोग कुछ नंबर्स पर। ये तो हमारे हो गए बिल्डिंग्स की बात हो गई एक तरह से ना, खाली बिल्डिंग नहीं होता है Infrastructure में, बाकी सारे लोग भी आते हैं, लेकिन फिर भी बिल्डिंग के साथ साथ इक्विपमेंट्स वगैरह की अगर बात करेंगे तो हमारा ये स्ट्रक्चर चलता है। अब आ जाते हैं प्रोफेशनल्स के ऊपर जो लोग ये काम कर रहे हैं, तो उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे डॉक्टर्स और नर्सेस, ठीक है। तो अब डॉक्टर्स में हमारे यहाँ पर 11 लाख से ज्यादा, साढ़े ग्यारह लाख डॉक्टर्स जो है वो रजिस्टर्ड है। किसके साथ रजिस्टर्ड है? स्टेट्स में मेडिकल काउंसिल्स होती है वो हैं, फिर मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, तो उनके साथ जो रजिस्टर्ड डॉक्टर्स हैं वो करीब साढ़े ग्यारह लाख के आसपास है। लेकिन बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे होते हैं जिन्होंने डॉक्टर्स होकर के पढ़ाई की, रजिस्ट्रेशन करा लिया, काम कुछ और कर रहे हैं, कुछ बिजनेस करने लग जाते हैं, कुछ फैमिली बिजनेस चले जाते हैं। एक डॉक्टर है आजकल वो कॉमेडियन भी हैं, पहले लाफ्टर चैलेंज आता था तो उसमें भी एक डॉक्टर कॉमेडी करने आते थे। तो बहुत सारे लोग हैं जो बाई प्रोफेशन डॉक्टर्स हैं। कई लोग डॉक्टर्स ऐसे होते हैं जो यूपीएससी क्वालिफाई कर लेते हैं। ऐसे रोमन सैनी एम्स से पढ़े हुए डॉक्टर थे, फिर उन्होंने यूपीएससी क्वालिफाई किया, आईएएस में उनके अठारहवीं रैंक आई थी शायद, और उसके बाद अनअकैडमी नाम का एक एजुकेशन में स्टार्टअप उन्होंने शुरू किया, तो जो काफी बड़ी कंपनी हो गई है। ऐसे ही और भी बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, तो वो डॉक्टर नहीं रहे, ठीक, उन्होंने अपना एक टाइम पर रजिस्ट्रेशन करा लिया था। ऐसे ही बहुत बुजुर्ग डॉक्टर्स हो जाते हैं। तो कुल मिलाकर के साढ़े ग्यारह लाख से ज्यादा लोग रजिस्टर्ड हैं, लेकिन जो प्रैक्टिस करने का एस्टिमेशन है वो लगभग लगभग नौ लाख छब्बीस हजार लोगों का है। और ये कौन से डॉक्टर्स हैं? ये एलोपैथिक डॉक्टर्स हैं, मुन्ना भाई एमबीबीएस, एमबीबीएस लोग हैं, ठीक, और बीडीएस भी हैं, लेकिन बीएमएस नहीं है। बीएमएस में क्या होता है, आयुर्वेद वगैरह रहते हैं, ऐसे बीएचएमएस होता है, होम्योपैथी का रहता है, फिर अपने यूनानी सिस्टम भी चलता है, तो इंडिजिनस सिस्टम बोला जाता है मेडिसिन का, जिसको उतनी ज्यादा ऑथेंटिसिटी और ऑथेंटिक समझ रहे हैं, मतलब उतनी ज्यादा उतना अच्छा नहीं माना जाता है वैश्विक स्तर पर। हमारे यहाँ पर आयुष एक मंत्रालय बना करके इन सारी चीज़ों को ठीक करने की कोशिश की गई, इनको भी मान्यता दी जाए, इनको भी अच्छे से आ, समाज में एक्सेप्टेंस मिले, इसकी बात की गई। लेकिन बहुत सारे जो स्कॉलर्स हैं मेडिकल साइंस फ़ील्ड के, वो लोग क्वेश्चन उठाते हैं कि नहीं, ये उतने व्यवस्थित सिस्टम्स नहीं है। और इसमें भी कई बार बोला जाता है कि प्रिवेंटिव सिस्टम्स अच्छे हैं। प्रिवेंटिव समझना है कि आप जैसे आयुर्वेद है तो आयुर्वेद को कहा जाता है कि आप कोई चीज़ आपको ना हो, आप योग और प्राणायाम करेंगे, ये सारी चीज़ें करते रहेंगे तो आप बीमार पड़ेंगे ही नहीं, इसकी संभावना बहुत है। लेकिन अगर आपका एक्सीडेंट हो जाए तो आयुर्वेद में उतना अच्छा इलाज नहीं, फिर आपको एलोपैथी की तरफ़ आना पड़ता है। तो इस तरह की बातें भी आती हैं। लेकिन कुल मिलाकर के अगर हम सिर्फ़ एलोपैथी डॉक्टर्स की बात करते हैं तो हमें नौ लाख छब्बीस हज़ार एक्टिव डॉक्टर्स का नंबर मिलता है हमारे देश में। और ऐसी स्थिति में जो अगर हम लोग इनको काउंट करना करें, इनको आयुष के अंदर आ जाते हैं, जिसमें उनानी है, आयुर्वेद, होम्योपैथी, ये सारे लोग आते हैं, तो ये करीब करीब सात लाख अट्ठासी हज़ार हैं। अब इनमें सिर्फ़ एलोपैथी को अगर आप देखोगे तो भारत में जो डॉक्टर्स का अनुपात मिलता है वो एक डॉक्टर है चौदह सौ सत्तावन लोगों के ऊपर, एक हज़ार चार सौ सत्तावन के ऊपर एक डॉक्टर आ रहा है अगर आप सिर्फ़ एलोपैथिक डॉक्टर्स को काउंट करते हो। लेकिन अगर आपने आयुष वाले डॉक्टर्स को भी काउंट कर लिया तो हमारा आठ सौ अड़सठ इंसानों पर एक डॉक्टर में मिल जाता है, जिसमें इसमें कौन कौन है, इसमें वाले डॉक्टर्स भी मिला लिए गए हैं जो होम्योपैथी है या यूनानी का काम कर रहे हैं, आयुर्वेद में है। और W H O World Health Organization क्या कहता है कि एक हज़ार की जनसंख्या पर एक डॉक्टर होना चाहिए। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो हमारे डॉक्टर की संख्या कम है, ठीक है। अच्छा, ऐसे ही नर्सेस के लिए नंबर देता है कि एक हज़ार की पॉपुलेशन पे तीन नर्सेस होनी चाहिए और हमारे यहाँ पर दो हज़ार की पॉपुलेशन पर तीन नर्सेस हैं। तो हमारे यहाँ नर्सेस में, डॉक्टर्स में दोनों में संख्याओं की कमी है। तो इसी में अगर नर्स की हम लोग बात करते हैं तो हमारे इंडियन नर्सिंग काउंसिल है जिसके साथ तीस लाख से ज्यादा नर्सेस रजिस्टर्ड हैं, ठीक है, तीस लाख से ज्यादा। लेकिन बहुत सारी नर्सेस ऐसी होती है जो शादी हो जाती है उसके बाद से वो नर्स का काम नहीं करती, प्रैक्टिस छोड़ देती है बीच में। तो जो प्रैक्टिसिंग नर्सेस उनका जो एस्टिमेशन आता है हमारे यहाँ वो करीब करीब बीस लाख का आता है, ठीक है। अच्छा, ये सारी चीजें हो गई। तो यहाँ पे समझ में क्या आता है, हम लोग जब गवर्नमेंट सेक्टर देख रहे होते हैं ना, कानपुर में एक हेलेट नाम का हॉस्पिटल है, पीजीआई है, पोस्ट ग्रेजुएट जो कॉलेजेस होते हैं उनको पीजीआई बोलते हैं, Sanjay Gandhi PG post graduate college है आपको लखनऊ में, वहाँ पर मिलता है। तो यहाँ पर इतना ज्यादा ओवर क्राउडेड रहता है, इतनी भीड़ रहती है लोगों की आ, कि जो गरीब आदमी है वो यहीं पर जाता है, क्योंकि प्राइवेट में जाएगा तो वहाँ बहुत खर्चा हो रहा होता है। तो इन सारों को देखते हुए देखता है कि पब्लिक Infrastructure में बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है अगर आप हेल्थ की बात करते हो। क्यों? क्योंकि बाकी लोगों को आपने देखा था कि सब कुछ आपने बना भी दिया, लेकिन अगर वो एक्सेसिबल नहीं हुआ, लोग वहाँ जा ही नहीं सकते हैं। और जा क्यों नहीं सकते? क्योंकि पैसे लगते हैं प्राइवेट जगह पर। तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में अगर पैसे लग रहे हैं तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बन रही होती है। और ऐसे में हमें यहाँ पर बहुत ही ज्यादा इनएडिक्वेसी दिखाई पड़ती है। इनएडिक्वेसी का मतलब क्या हुआ? अपर्याप्तता है। तो एक तो इन सारे और हॉस्पिटल्स को बनाने की जरूरत है, बनाने के साथ साथ वहाँ पर वो सारा काम हो जो एक्सपेक्टेड है। प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स बना रखे हैं, एक छोटी सी बिल्डिंग बनी हुई है, कोई आता ही नहीं है वहाँ पर, तो इस तरह की चीजें ना हो। साथ में यहाँ पर दूसरी चीज क्या आती है, राज्यसभा में अभी थोड़े दिन पहले ही जो हमारे मंत्री जी हैं उनसे जवाब मांगा गया था, एक दो साल हो गई है, तो उन्होंने बोला था कि भारत में कई मेडिकल कॉलेज, करीब 500 से ऊपर मेडिकल कॉलेजेस हैं और हर साल लगभग पचास हज़ार डॉक्टर्स बनकर के निकलते हैं। अब उन पचास हज़ार डॉक्टर्स में करीब करीब दस हज़ार डॉक्टर्स हमारे देश छोड़ के चले जाते हैं, क्योंकि बाकी जगह पर अच्छे पैसे मिलने की उनको उम्मीद होती है, ठीक है। और बाकी जगह से मेडिकल साइंस पढ़ना, डॉक्टर बनना बहुत ज़्यादा खर्चीला होता है। तो भारत में डॉक्टर्स बनते भी लेकिन उसमें से ट्वेंटी परसेंट बाहर निकल जाते हैं। अब जो यहाँ पर बसते भी उनको भी बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। आप किसी डॉक्टर से बात करेंगे तो आपको समझ में आएगा, जो लोग एक्चुअली प्रैक्टिस कर रहे हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में काम करने वाले डॉक्टर से बात करें तो समझ में आएगा वो किस किस कितनी तरह की समस्याएं आती हैं। ऐसे में क्या क्या कदम उठाए गए हैं कि डॉक्टर्स का नंबर बढ़े। तो एमबीबीएस जो सीट्स रहा करती थी कई कॉलेजेस में एक सौ पचास तक की लिमिट थी, तो उसको बढ़ा करके ढाई सौ कर दिया गया। ऐसे ही मेडिकल कॉलेज खोलने में कई रेगुलेशन हुआ करते हैं, उनको भी थोड़ा ढीला किया गया कि और लोग भी मेडिकल कॉलेज खोल पाए। और लोग का मतलब क्या हुआ, निजी क्षेत्र भी आ गया है, क्योंकि निजी क्षेत्र भी इन्वेस्ट करेगा हेल्थ में तो काफी अच्छा रहेगा। और कुल मिलाकर के यहाँ पर जो बजट एलोकेट होता है ना हमारे यहाँ, वो साढ़े तीन परसेंट के आसपास है। जीडीपी का साढ़े तीन परसेंट ही जो हमारा सरकारी बजट है वो बन पाता है खाली। और अगर आप बाकी देशों की तुलना में कंपेयर करेंगे तो यूएसए जैसी कंट्री में सत्तर सत्तर परसेंट है, सेवनटीन परसेंट। तो वहां पर हेल्थ पर इतना ज्यादा लोग खर्च कर रही है सरकार, हमारे यहाँ पर खर्च ही नहीं कर रही है। तो बहुत ज्यादा जरूरत है हेल्थ पर खर्च करने की। ऐसे में कुछ कदम उठाए भी गए, जैसे मैंने बताया कि नंबर ऑफ सीट्स बढ़ा दी गई, रेगुलेशन को थोड़ा ढीला किया गया, इस तरह की चीजें की गई हैं। पर फिर भी आ, हमें दिखता है कि पब्लिक हेल्थ में बहुत ज्यादा अभी काम करने की आवश्यकता है। कुछ कुछ एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं। केरला में आपको बहुत सारी चीजें बहुत अच्छी मिलेगी। जब हम लोग सोशल पैरामीटर्स की बात करते हैं तो केरल ऐसा लगता है कि देश में कुछ अलग ही तरह की दुनिया आ, का बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। आप एजुकेशन ले लीजिए, हेल्थ ले लीजिए, तो यहाँ पर आपको काफी अच्छी चीजें मिलेंगी। अभी दिल्ली में कुछ कुछ एक्सपेरिमेंट्स हुए थे मोहल्ला क्लिनिक के। मोहल्ला क्लिनिक ऐसा था कि कॉन्सेप्ट ये है कि एक किलोमीटर के अंदर ही कोई ना कोई आपको ऐसी डिस्पेंसरी मिल जाए जहां पर आपको जो आमतौर पर होने वाली बीमारियां हैं, बुखार है, आम बुखार और इस तरह की चीजें, उसकी दवाई मिल पाए फ्री में। तो ये भी काफी सराहा गया। कोफी अन्नान एक हमारा जो यूनाइटेड नेशंस होता है उसके सेक्रेटरी हुआ करते, तो उन्होंने भी आकर के इस तरह के मॉडल की तारीफ की थी। तो कई जगह पर सरकारी प्रयास चल रहे हैं देश में, अलग अलग जगह पर और जगह भी चल रहे हैं, लेकिन कुल मिलाकर के कलेक्टिवली जो भारत में पब्लिक हेल्थ Infrastructure है ना, उसको लेकर के काफी प्रश्न चिन्ह लगते हैं। अब निजी क्षेत्र हमारे यहाँ काफी चीजें अच्छी भी कर रहा है। अगर आप निजी क्षेत्र देखेंगे, बस समस्या ये है कि बहुत सारे भारतीयों की जेब की पहुंच के बाहर है वो, लेकिन उसमें कई चीजें पॉजिटिव आ रही होती हैं। मेडिकल टूरिज्म जैसे टर्म्स आते हैं जिसको हम लोग अपने अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। बाकी कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें।